नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं प्रभाषनी। आज हम मात्रा सीखेंगे। Hindi में मात्राएं स्वर की ध्वनि का प्रतीक होती है, अर्थात मात्राएं स्वर की होती है, लगाई सदा व्यंजन पर जाती है। स्वर में पहले आता है अ। अ के लिए कोई मात्रा चिन्ह नहीं होता है। उसके बाद आता है आ। आ के लिए मात्रा चिन्ह है खड़ी रेखा। आ की मात्रा हमेशा व्यंजन के बाद लगाई जाती है। तो चलो बच्चों, आ की मात्रा लिखना सीखें। क में आ की मात्रा का, ख में आ की मात्रा खा, ग में आ की मात्रा गा, घ में आ की मात्रा घा, च में आ की मात्रा चा, छ में आ की मात्रा छा, ज में आ की मात्रा जा, झ में आ की मात्रा झा, ट में आ की मात्रा टा, ठ में आ की मात्रा ठा, ड में आ की मात्रा डा, ढ में आ की मात्रा ढा, ण में आ की मात्रा णा, त में आ की मात्रा ता, थ में आ की मात्रा था, द में आ की मात्रा दा, ध में आ की मात्रा धा, न में आ की मात्रा ना, प में आ की मात्रा पा, फ में आ की मात्रा फा, ब में आ की मात्रा बा, भ में आ की मात्रा भा, म में आ की मात्रा मा, य में आ की मात्रा या, र में आ की मात्रा रा, ळ में आ की मात्रा ळा, व में आ की मात्रा वा, श में आ की मात्रा शा, श में आ की मात्रा शा, स में आ की मात्रा सा, ह में आ की मात्रा हा, श में आ की मात्रा शा, त्र में आ की मात्रा त्रा, ज्ञ में आ की मात्रा ज्ञा, श्र में आ की मात्रा श्रा। आशा करती हूँ बच्चों आप लोग को समझ में आया होगा। धन्यवाद बच्चों।